राधे राधे दोस्तों, आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ best hair oil बताने जा रही हूँ। आपने ऐसा तेल क्या ही बनाया होगा, लेकिन अब बना लीजिए, ठीक है? क्योंकि कोई भी मौसम बदलता है ना, सबसे पहले बाल गुच्छे में गुच्छे निकलना शुरू हो जाते हैं। बालों से चेहरे की सबसे ज़्यादा सुंदरता जो बढ़ाता है वो बाल है, चाहे वो आदमी हो, चाहे औरत हो, चाहे बच्चे हों। अगर बाल झड़ जाते हैं ना तो चेहरे की आधी शोभा चली जाती है, ठीक है? तो आज ऐसा तेल बताने जा रही हूँ कि आपको जो है बाल जो झड़ गए हैं ये बिल्कुल रीग्रोथ होना शुरू हो जाएंगे, नए बाल निकलना शुरू हो जाएंगे, गंजे सर पे भी बाल निकलेगा भाई अगर आप लगाओगे तो। जो नहीं लगाता है, जो नहीं विश्वास करता है, उसके लिए मैं कुछ भी नहीं कह सकती। लंबी चोटी, घने बाल, ऐसा तेल मैजिक कर देने वाला, ठीक है। कांच की शीशी ले रही हूँ, कांच की शीशी हो सके तो कांच का ही बर्तन आप लीजिएगा, क्योंकि भाई ये सारी चीजें धूप में रखी जाएगी और धूप जो है, जो कांच होता ना, उसके जो तेल अंदर होता बहुत जल्दी धूप उसके अंदर चली जाती है और तेल कभी भी सालों साल खराब नहीं होता है। शीशी बिल्कुल सूखी होनी हुई होनी चाहिए, बिल्कुल भी गीला नमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। पोंछ लीजिएगा सूखे कपड़े से। मैं आज नारियल तेल में बना रही हूँ, आप सरसों के तेल में बनाना चाहते हो तो बना लो, लेकिन मैं नारियल तेल में ही आज इसको बना रही हूँ। बेस्ट तेल भैया, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। पसंद क्या, कोई खाना है क्या? नहीं, जब बालों पे काम करता है ना तो पसंद आता है इसका रिजल्ट देख करके। पहली चीज करी पत्ता। करी पत्ता लोग जानते ही नहीं है। आपको मैं आज बता रही हूँ कि 14 से 15 करी पत्ता डेली सुबह सुबह खाया करें, क्योंकि 3 गिलास दूध में भी जितना करी पत्ता मतलब कैल्शियम नहीं होता ना, उतना पाया जाता है करी पत्ते में। मीठी नीम के पत्ती जिसे बोलते हैं, सबके ज्यादातर लोगों के जो है दरवाजे पे लगी ही होती है, ठीक है। तो ये आपके बालों में मैजिक क्रिएट करेगा, क्योंकि बालों को जो है ना कैल्शियम मिलेगा, एक पोषण मिलेगा, एक बेस्ट खाद मिलेगा जो कि बालों को चाहिए। वो कमजोर हो चुके हैं, बेजान हो चुके हैं, उनमें कोई जान नहीं, तभी तो वो टूट रहे हैं। उनको ताकतवर बनाएगा करी पत्ता, ठीक है। अभी देखते जाइएगा दोस्तों, वीडियो पूरी देखिएगा, बहुत ही मैजिक कर देने वाली चीजें इसमें डालूंगी। अब मैं डालने जा रही हूँ कच्चा प्याज। कच्चा प्याज ही डालना है दोस्तों। आज जो है, आपको पता है जो तेल होता है ना, कच्चे प्याज से जो तेल बनाया जाता है वो आपके बालों में हजार गुना ज्यादा फायदा करता है पकाए हुए तेल के मुकाबले, ठीक है। और आप ये मत सोचिएगा कि ये तेल खराब होगा। मेरे पास एक साल साल भर के कच्चे प्याज के तेल रखे हुए होते हैं, प्याज भी अंदर पड़ा होता है और फिर भी तेल खराब नहीं होता है। दोस्तों प्याज में सल्फर पाया जाता है, ये आपके बालों को रीग्रोथ करने का काम करता है। इसमें जो है एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, एंटी फंगल होता है, ये आपके स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, हेल्दी बहुत ही ज्यादा मजबूत बनाएगा प्याज। अब इसमें कुछ लौंग जाएंगे, 10 से 15 लौंग जरूर डालिएगा, मैं तो 4-5 डालूं, लेकिन मैं आपसे कहूँ कि लौंग कम से कम 10-15 डालिएगा। लौंग जो है ब्लड सर्कुलेशन के जो आपका स्कैल्प है ना उसको तेज कर देता है, ठीक है, इसलिए उसके रोम छिद्र खुल जाएंगे तो ये जो तेल बना रहे हो ना ये रोम छिद्र के अंदर जा पाएगा। अब आ गई भैया मेथी, मैजिक कर देने वाली चीज है। इसमें calcium, potassium, sodium, vitamin A, vitamin B, C, fibre और इसमें प्रोटीन पाया जाता है। लेकिन मेथी को डालने का तरीका यह है कि मेथी को पहले सुखा लीजिएगा, ऐसे धूप में, सु मतलब गीली नमी नहीं होनी चाहिए मेथी में, और मेथी को दरदरा पीस लीजिएगा, ठीक है। दरदरा पीस लेंगे ना, जब खड़ी रहेगी ना तो खड़ी में इत-, तेल में इतनी जल्दी असर नहीं करेगा। जब आप इसको दरदरा कर दोगे, पाउडर नहीं बनाना है, बस खर से एक बार चलाइए और चल गई, हो गया। अब इसी तरीके से कलौंजी, ठीक है, vitamin B, vitamin B twelve, vitamin C, amino acid, fibre पाया जाता है। 9 प्रकार के तेल इसके अंदर पाए जाते हैं कलौंजी। लोग कहते नहीं कि गंजे सर पे भी बाल उगा सकती है, सही बात है, लेकिन इसको भी मैं कह रही हूं, इसको भी धूप में आप हल्का सा सुखाइएगा और सुखाने के बाद हल्का सा इसको दरदरा करके चला लीजिएगा। एक बार इसका बटन दबाओगे ना, बस एक बार दबाना है। 2 चम्मच भर भर के मेथी, 2 चम्मच भर भर के कलौंजी इसमें आपको डाल देना है, ठीक है। अब इसको मिला लीजिएगा, मिला लीजिए। अगर आपके पास अगर मतलब जैसे नहीं फ्रेश वाला आंवला अगर हो तो उसको भी डाल दीजिएगा, इसमें नहीं है तो वो नहीं डाला जाएगा, ठीक है। और दोस्तों मैं आपसे विश्वास करिए, ये इतना बेस्ट तेल बनता है कि मैं मतलब मैं आपको अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकती हूँ। इसको जरूर बनाइएगा, लेकिन जब बरसात का मौसम हो, बरसात का, तो आप इस तेल को बनाने से बचिएगा। अगर धूप नहीं निकल रही है तो ये तेल नहीं बनाइएगा, क्योंकि बनाते ही एक हफ्ते के लिए 1 वीक ये धूप में तेल रखा जाएगा, ठीक है। और यहाँ हमारे यहाँ तो आज भी बहुत तगड़ी धूप है, आज की बात बता रही हूँ, कल भी धूप बहुत तगड़ी थी, ठीक है। तो यहाँ कोई बारिश वारिश का मौसम बिल्कुल भी नहीं है भैया, यूपी की बात बता रही हूँ आपको, ठीक है। अब अपने बालों में, जड़ों में इसको बढ़िया तेजी तेजी से लगाइए और ठोकिएगा और थोड़ा दबाव दबाव डालिएगा फिंगर से, ठीक है, ताकि ब्लड सर्कुलेशन आपके जो है तेज हो और रोम क्षेत्र खुल जाए और ये तेल अंदर तक जा सके। और उसके बाद मतलब तेल आज लगाना है, कल का कल आपको बाल धो लेना है। तेल अगर लगा रह गया तीन चार, तीन से चार दिन अगर बाल नहीं धोते हो तो बाल झड़ेगा। चैनल को फॉलो जरूर कर लीजिएगा।